देखिए identity theorem के क्वेश्चन हम करने लग रहे हैं, तो इसी में ये जून 2018 का क्वेश्चन है, जून 2018 का ये क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन क्या कहता है, let f is equals to इतना यूनिट ऑफ डिस्क दे रखी है, C be non constant analytic function. ध्यान से सुन देखिएगा इसको, नॉन कांस्टेंट एनालिटिक फंक्शन है, non constant analytic function. Then which of the following condition can possibly satisfy, इनमें से कौन कौन सी पॉसिबल है सेटिस्फाई हो जाए, ठीक है। तो अगेन identity theorem का क्वेश्चन है। अगर हम देखें तो पहला कहता है कि f of one by n is equal to f of minus one by n is equal to one upon n square for all n belongs to N, क्या ऐसा पॉसिबल है, ठीक है। तो सबसे पहला काम हमारा क्या होता है, देखते हैं हम जो सीक्वेंस बनती है ना एफ के अंदर जो पॉइंट होता है, इसकी सीक्वेंस कहाँ को अप्रोच कर रही है, limit n tends to infinity पे वन अपॉन एन की वैल्यू जीरो, और हमें यूनिट डिस्क दे रखा है, बिलोंग कर जाएगा हमारे डी में। अगर बिलोंग कर गया तो हम वन अपॉन एन को किससे रिप्लेस करते हैं, इसी प्रकार माइनस वन अपॉन एन वाले को भी आगे लिख लेता हूँ मैं, limit n tends to infinity पे minus one upon n zero again belongs to D. अगर डी में बिलोंग कर गया तो पहले केस में आप वन अपॉन एन को रिप्लेस करो जेड से। जब वन अपॉन एन को जेड से रिप्लेस करोगे आपको क्या मिलेगा, f z is equals to one upon sorry f z is equals to z square, ठीक है। Again minus one upon n से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, माइनस वन अपॉन एन को जब आप जेड से रिप्लेस करोगे तो जो आपका एन हो जाएगा ना, n is equals to minus one upon sorry minus का एन हो जाएगा ये। तो जब आप इसको z is n is equals क्या, z is equals to minus का एन, तो अगेन जब आप एफ जेड निकालोगे ना तो ये भी कितना आएगा, जेड स्क्वायर ही आएगा। तो दोनों केस में सेम आ रहा है, एफ जेड की वैल्यू दोनों केस में सेम आ रही है। तो ये जो कंडीशन है, कह रहा था which of the following condition possibly satisfy, इनमें से कौन सी पॉसिबल है सेटिस्फाई हो जाए। तो पहली कंडीशन तो सेटिस्फाई हो रही है ना, इसके लिए हमें फंक्शन मिल पा रहा है। ये एक्चुअली बी पार्ट का क्वेश्चन है, तो ऑप्शन तो ये करेक्ट है इसका, ये ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन है। और ऑप्शन को भी हम डिस्कस कर लेते हैं, ये तो ऑप्शन ये था, ठीक है, ऐसे निकाला हमने। अब अगेन जब वन अपॉन एन अगला अगर मैं देखूं, वो कहता है कि f of one upon n is equals to f of minus one upon n is equals to one upon two n plus one. अगर देखें तो वन अपॉन एन तो ये यही होगा, टेंस टू जीरो होगा, ये हम पहले ही निकाल चुके हैं, बिलोंग करेगा डी में, यहाँ कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब हम जेड से रिप्लेस करेंगे ना, जेड is equals to इसमें तो आएगा one upon एन कॉमन लेंगे तो टू प्लस जेड हो जाएगा ये। एन कॉमन लीजिएगा, इसको आप सॉल्व जब करेंगे वन अपॉन एन से डिवाइड कीजिए, अपॉन कितना आएगा, two plus one upon n आएगा, तो ये फंक्शन बन जाएगा z upon z plus two. F z क्या बन जाएगा, ऐसा बन जाएगा। यहाँ तो एफ जेड ऐसा बन गया, क्या अब सेकंड पार्ट के लिए भी यही बनेगा, सेकंड वन अपॉन एन वाले के लिए, उसको देख लेते हैं। अगर बन जाए तो ये ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। वैसे ये बी पार्ट का क्वेश्चन है तो होना नहीं चाहिए। माइनस वन अपॉन एन को आपने रिप्लेस किया है जेड से, तो one upon n is equal to minus का जेड हो जाएगा। तो जब आप कॉमन लेंगे, मतलब इसको one upon n upon two plus one upon n जब लिखेंगे तो ये होगा आपका z upon two minus z, यही होगा शायद z upon two minus z, function यही बनेगा ना ये टू जेड। जब आप सॉल्व करेंगे इसको तो ये कुछ और बन रहा है क्या, one upon two n plus one था ना, one upon two n plus one सही सॉल्व किया ना हमने, वन अपॉन एन से डिवाइड किया यहाँ भी, तो ये two one upon one upon, ये क्या लिख दिया मैंने, वन अपॉन एन होगा ना, तो one upon n is equal to है कितना, माइनस का जेड, माइनस का जेड है, और यहाँ कितना है टू माइनस का जेड, ऐसे बनेगा ये। तो अगर आप इसको सॉल्व करिएगा, अगर गलत हो रहा है तो सॉल्व कर सकते हैं, जेड माइनस टू, तो ये तो अलग अलग फंक्शन आ रहे हैं, दिख रहे हैं ये, तो इसका मतलब f z is equal to यहाँ से इतना आ जा रहा है। तो हो अगर ये एग्री करेगा तो ये नहीं करेगा, ये करेगा तो ये नहीं करेगा, तो ये ऑप्शन गलत हो गया फिर, ठीक है, ये ऑप्शन तो गलत हो गया। और अगले दो ऑप्शन तो वैसे ही गलत हैं। लाइवलीज थ्योरम कहती है हमारे पास, अगर कोई एंटायर फंक्शन है और वो नॉन कांस्टेंट है तो अनबाउंडेड होना चाहिए। इसने बोल रखा ना non constant, non constant analytic बोला है। अब एंटायर तो यहाँ इसलिए नहीं बोला है क्योंकि पूरे सी में नहीं दिया है इसने, यहाँ पे यूनिट डिस्क दे रखी है ना, तो एनालिटिक ही होगा। तो ये लाइवलीज थ्योरम से गलत हो गई। इनको क्या होना पड़ेगा, फंक्शन नॉन कांस्टेंट है तो अनबाउंडेड होना चाहिए, जबकि ये भी क्या है बाउंडेड है, ये भी क्या है बाउंडेड है। बाउंडेड किससे कहते हैं आपको पता होगा, mod f less than some m, m एक रियल नंबर हो। तो ये ऑप्शन गलत हो गया, ये ऑप्शन भी गलत हो गया। क्यों? क्योंकि लाइवलीज थ्योरम कहती है a non constant entire function is unbounded, non constant होगा तो अनबाउंडेड होगा, तो ये तो बाउंडेड मिल रहा है, और जबकि उसने क्या कहा है नॉन कांस्टेंट, तो इसका।